Hello friends, welcome to my channel cooking with Rupinder kaur. जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि मैं थोड़ी सी मलाई इकट्ठी कर लेती हूँ और उस मलाई को इकट्ठी करके मैं घी निकाल लेती हूँ। तो मैंने घी निकाला तो ये खोया निकला है, घी की डिब्बी भरी हुई है और खोया निकला है तो मैंने सोचा कि काफ़ी सारा खोया है, नारियल है मेरे पास और क्यों ना Panjiri बनाई जाए। तो Panjiri बनाने के लिए रेडी कर दिया है सामान और साथ ही में मुझे सुबह सुबह सब्ज़ी भी बनानी थी मिक्स वेजिटेबल की, तो मैंने वो भी सामान रेडी कर लिया है मिक्स वेजिटेबल का। बट ये वीडियो स्पेशली होने वाली है Panjiri की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Panjiri. अ, सबसे पहले उसी कढ़ाई में जिसमें मैंने घी निकाला था उसी में मैंने आटा डाला है और ये आपके ऊपर है कि कितनी क्वांटिटी की Panjiri आपको बनानी है। तो आटे को अच्छे से हम भून लेंगे, गोल्डन ब्राउन करेंगे और मैंने उसी के अंदर जो है नारियल भी ऐड कर लिया है क्योंकि नारियल को भी हम भून सकते हैं आटे के साथ। तो दोनों को हम अच्छे से भून रहे हैं कि वो गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए हमारा। तो इसमें मेहनत बहुत है, कड़छी बहुत हिलानी पड़ती है, तो रुक रुक के मैं उसको कड़छी को हिला रही थी और हिलाना पड़ता है, नहीं तो वो नीचे लग जाएगा आटा और अगर आटा नीचे लग गया तो आपका पूरी Panjiri जो है वो सड़ भी सकती है। ये मैंने डिब्बी में सारा ड्राई फ्रूट जो है ग्राइंड करके रखा था, तो मैं इसमें ग्राइंड किया हुआ बादाम काजू डाल रही हूँ। ये जो है मिक्सचर है सीड्स का, जो फ्लेक्स सीड्स होते हैं, जो विटामिन्स वगैरह, ये सारे सीड्स का मिक्सचर है, तो उसको भी मैंने इसमें डाला है। तो ये आपके ऊपर है कि आप कौन सा प्रेफर करते हैं, कौन से सीड्स, कौन से ड्राई फ्रूट, तो उन सबको आप ग्राइंड करके उसका चूरा बना के इसमें डाल सकते हैं। तो गाइस सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे, इसको गोल्डन ब्राउन होने देंगे। तो मैंने सोचा कि गोल्डन ब्राउन हो ही रहा है तो थोड़ा सा मैं इसमें खोया भी डाल लेती हूँ, क्योंकि खोए में भी थोड़ा बहुत देसी घी होता है। तो देसी घी से हमारा जो Panjiri है और अच्छे से फ्राई हो जाएगा, गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। तो सारा का सारा खोया पहले भी मैंने स्टोर करके रखा था खोया, तो जितना भी था मेरे पास मैंने सारा डाल दिया। और Panjiri की यही स्पेशलिटी है कि ये आप बना के रख लो फ्रिज में, ये कभी ख़राब नहीं होती। तो सिम गैस में मैं इसको फ्राई कर रही हूँ और जो जमा हुआ खोया था धीरे धीरे वो टूट जाता है सारा, वो भी चूरा बन जाता है। अब मैं ऐड कर रही हूँ इसमें शुगर। देखो मैंने थोड़ी मोटी शुगर ली है, बट आप इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं, मतलब पाउडर फॉर्म में भी शुगर डाल सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आपके पास कौन सी शुगर अवेलेबल है।
तो मैंने इसमें शुगर ऐड कर ली है और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। जो मोटा मोटा खोया दिख रहा है आपको, वो सारा का सारा वो एक टाइम पे टूट जाएगा और बिल्कुल पाउडर फॉर्म में आपकी Panjiri बन जाएगी। इसके अंदर मैंने ड्राई फ्रूट जो थे वो ग्राइंड करके डाले थे, बट आप मोटे मोटे भी डाल सकते हैं क्योंकि देखने से भी लुक अच्छा आता है। तो थोड़ा सा मैं सजाने के लिए थोड़े से मैं बड़े ड्राई फ्रूट्स भी इसके ऊपर स्प्रेड कर लूँगी। अच्छे से फ्राई करते रहेंगे करते रहेंगे जब तक कि हमें ये ना लगे कि इसका जो लुक है पूरा Panjiri वाला आ चुका है। खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी, मैं बता नहीं सकती और वीडियो में मैं वो एक्सप्लेन भी नहीं कर सकती कि कितनी अच्छी खुशबू आ रही थी। बहुत अच्छी खुशबू थी और मैंने फ़र्स्ट टाइम Panjiri ट्राई करी है। मेरी मदर जो है बनाती हैं, मेरी दादी बनाती हैं, तो मैंने उन्हीं से सीखी है और मैंने कभी नहीं बनाई थी, बट मैंने ये फ़र्स्ट टाइम बनाई है और मैंने खा के देखी तो बहुत ही टेस्टी बनी थी Panjiri. और देख सकते हो कि इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। जैसे स्टार्टिंग में आटा बिल्कुल वाइट था और अब जो है वो ब्राउन कलर का हो गया है, पूरी Panjiri रेडी हो गई है। और ऊपर से मैं डाल रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और हम मिक्स करेंगे और इसको आप स्टोर कर सकते हो फ्रिज में। और मैंने एक बॉक्स में इसको डाल लिया है और मैंने इसको स्टोर कर लिया है फ्रिज में। पहले थोड़ा सा ठंडा होने के लिए बाहर रखा था क्योंकि गरम-गरम फ्रिज में नहीं रख सकते, तो ठंडा किया और फिर मैंने फ्रिज में रख दिया। इसको आप चाय के साथ, दूध के साथ, जब भी आपको भूख लगे आप इसे खा सकते हैं। और प्लीज़ मेरा चैनल SUBSCRIBE कर।